खुद को मोदी भक्त कहने वाली Kangana Ranaut की क्यों हो रही है चौतरफा बेइज्जती? क्यों उनके ही लोगों ने कर दिया है उनका बायकॉट? हमेशा सुर्खियों में बनी रहने वाली कंगना की हाल ही में फ़िल्म Tejas रिलीज़ हुई है, जिसको प्रमोट करने के लिए उन्होंने गोदी मीडिया को खूब इंटरव्यू भी दिए हैं, अपने सोशल मीडिया पर खूब फ़िल्म का प्रमोशन भी किया है। पोस्ट डालते हुए वो लिखती हैं कि अब आसमान से दुश्मन पर होगा वार, जंग का ऐलान होगा। ये वो भारत है जिसे छेड़ोगे तो वो छोड़ेगा नहीं। ऐसे ही खूब देशभक्ति वाले पोस्ट उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर डाले ताकि फ़िल्म को प्रमोट कर सकें। वो बस यही नहीं रुकी, फ़िल्म प्रमोशन करने के लिए उन्होंने इसराइल के दूतावास तक भी चली गई। वो इसराइल के दूतावास चली गई अपनी फ़िल्म को प्रमोट करने के लिए और साथ ही उन्होंने इसराइल की भी खूब तारीफ़ कर डाली। रावण दहन पर रावण को अपने तीर से दहन करने की भी उन्होंने खूब कोशिश की थी, मगर अफसोस झांसी की रानी इसमें भी नाकाम रही। इतनी सब नौटंकी करने के बाद भी आखिर कहाँ पर कंगना की से गलती हो गई जो अपने ही लोगों को, या यूँ कहें कि अपने ही अंधभक्त जो उनके लोग हैं उनको रिझाने में नाकाम रही। Kangana Ranaut हमेशा से ही भक्तों को सपोर्ट करती हैं और भक्त भी खूब बढ़ चढ़कर सोशल मीडिया पर उनका साथ देते हैं, लेकिन फिर भी वो लोग कंगना की फ़िल्म को देखने क्यों नहीं गए, बल्कि पहले ही दिन थिएटर की कुर्सियाँ खाली पड़ी रही, जिसकी वजह से फ़िल्म के पिचानवे फ़ीसदी शोज को कैंसिल करना पड़ा। सोचिए कितनी अफसोस की बात है जो कंगना मोदी सरकार के साथ हर एक कदम के साथ खड़ी रहती है, उनके साथ कदम पर कदम मिलाकर उनके साथ खड़ी रहती है। बोलती है कि देश को आजादी 2014 के बाद मिली। हाँ, शायद उन्नीस में तो सब लोग मजाक ही कर रहे होंगे, लेकिन असली आजादी जो हमें मिली है वो 2014 के बाद ही मिली है। मोदी सरकार के खूब गुणगान करने के बाद भी कंगना की फ़िल्म को कोई देखने ही नहीं गया। कितनी गलत बात है, भक्तों की अपनी रोल मॉडल के साथ ऐसा कोई करता है क्या, जो उनके लिए दिन रात खड़ी रहती हैं? बताओ, उनकी ही फ़िल्म को देखने कोई नहीं गया। और जो एक दो लोग गए भी फ़िल्म को देखने के लिए, उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि फ़िल्म तो पूरी तरह से डिजास्टर है, मतलब उन्हें पसंद ही नहीं आई। एक यूजर ने तो ये भी कह दिया कि पूरे थिएटर में मैं और एक और लड़का था, मतलब हम सिर्फ़ दो ही लोग थे पूरे थिएटर में और कोई मौजूद नहीं था। और उनके जो फैंस है, Kangana Ranaut के जो फैंस है, वो सोशल मीडिया पर तो खूब बोलते हैं, उनका साथ देते हैं, लेकिन फ़िल्म को देखने कोई नहीं आता। एक और यूजर निगार परवीन लिखती है, क्या ये खबर सच है? कभी इजराइल राजदूत से मुलाकात, कभी गोदी मीडिया के चाटुकारों से इंटरव्यू, मतलब सब कुछ कर लिया, लेकिन फिर भी लोग फ़िल्म देखने नहीं पहुँचे। ये तो घंघोर बेइज्जती है। खैर, आप लोगों को क्या लगता है इस मुद्दे पर, क्या जो वाकई जो Kangana Ranaut की फ़िल्म नहीं चली, लोग वहाँ पर नहीं पहुँचे, कुर्सियाँ खाली रही, इसके पीछे की मतलब जो वजह है वो क्या रही होगी? हमें अपनी राय इस पर जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।